और मुरैना के टोंगा गांव में तालाब फूट जाने की वजह से दर्जनों गांव के हालात बिगड़ गए हैं। मौके पर कलेक्टर, एस पी पहुंच चुके हैं। सैकड़ों बीघा फसल बर्बाद हो गई है। चंबल नहर में पानी को डाइवर्ट किया गया है। दिखा रहे हैं।
आसमान से आफत बनके बरस रही बारिश अब कई गांवों में और कई लोगों के लिए मुसीबत बनती जा रही है, जिसका मुख्य कारण है कि बीते रोज से रुक रुक करके बारिश। आपको बता दें कि बीते रोज देखा गया था कि जिले के नाथ सपेरे गांव में कच्ची आबादी के दो दर्जन से अधिक इसी बारिश के चलते ढह गए थे, जिसमें से जो ग्रामीण थे उनके खाने पीने की सामग्री से लेकर के पूरा मकान जमीन में मिल गया था और कई सामग्री ऐसी थी वो पानी में बह रही थी। लेकिन इस वक्त मैं मौजूद हूँ, वो पहले आपको तस्वीर दिखा देते हैं कि क्या हालात हैं। ये हालात सबलगढ़ तहसील के टोंगा गांव में स्थित तालाब के हैं, जहां पर तालाब की दीवार ढह जाने से अब एक दर्जन से अधिक गांव में आफत बन गई है। हालांकि कलेक्टर से लेकर के एस पी और एस डी एम लगातार देर रात से ही मॉनिटरिंग कर रहे हैं और वह यही डेरा डाले हुए हैं। लेकिन खास बात यह है कि अब जो दीवारें थी वो लगातार बढ़ती जा रही है। यही वजह है कि अब वो जो पानी का रफ्तार है वो भी बढ़ती जा रही है और जो अभी तक एक गांव इसकी जद में थे, लेकिन अब जो इन गांवों की आबादी वाले जो ज़मीन थी और जिनकी जो फसल खड़ी हुई थी उस पर भी आफत बरस रही है, क्योंकि जो पानी का निकासी के इंतजाम नहीं है। यही वजह है कि अब पुलिस और प्रशासन ने मिलकर के इस पानी निकासी के इंतजाम चंबल नहर में किए हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि इस तालाब का पानी कब तक बंद हो पाता है और ऊपर से बरस रही आफत अब लोगों के लिए कब तक मुसीबत बनी रहती है। अमित शर्मा, न्यूज़ अठारह, मुरैना।
पूरी पूरी परेशानी है ग्राम पंचायत कुतगान को, बद्ध के पुरा, रानीपुरा, पहाड़ी को पूरा पूरा बहाव है। और देवपुर पांच गांव लगते हैं जी इसके नीचे।
अच्छा, क्या क्या परेशानी क्या क्या है?
पूरी फसल उखड़ गई इसके बहाव से, पानी के से।
ये सबलगढ़ क्षेत्र में टोंगा ग्राम पंचायत में जो सिंचाई विभाग का तालाब था, लगभग एक सौ तीस साल पुराना तालाब ही था। कल शाम में साढ़े छः बजे हम लोगों को सूचना मिली थी कि इस तालाब से रिसाव हो रहा था इसकी पाल से एक जगह पे। तो हम लोगों ने रात में ही यहाँ पे हमारी राजस्व पुलिस और सिंचाई विभाग की संयुक्त टीम ने लग के तीन उसमें ऑल्टरनेट निकासी कराई, जिसमें एक जो तालाब का एग्जिस्टिंग वेस्टवेयर था उसको तोड़ के पानी निकासी कराई और दो जगह स्लूइस गेट ओपन करके और नहर के माध्यम से पानी को हम लोगों ने डाइवर्ट किया। आ, उसके बाद आज सुबह जो है वो पाल में जो होल हुआ था वो बढ़ते बढ़ते पाल पूरा ब्रेक हो गई, लेकिन चूंकि पानी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा, अभी तालाब अपनी फुल कैपेसिटी पे नहीं, लगभग अस्सी परसेंट एक पॉइंट पाँच चार एम सी एम के ही लेवल पे था, तो बहुत ज़्यादा घरों में पानी भरने जैसी दिक्कत या कोई जनहानि पशुहानि जैसी कोई परिस्थिति नहीं है। टीम हमारी चारों गांव जो डाउनस्ट्रीम के एरिया में प्रभावित है वहाँ पे।
अच्छी नींद लेना अच्छे स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। क्या कम नींद लेना कैंसर जैसी घातक बीमारी को निमंत्रण देने जैसा है? देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
भाग दौड़ भरी जिंदगी में सेहत का ख्याल रखना बेहद जरूरी है। आजकल ब्लड प्रेशर, शुगर और बीमारियां आम हो चुकी हैं, लेकिन जानलेवा कैंसर भी लगातार दायरा बढ़ाता जा रहा है। हाल ही एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें सत्रह तरह के कैंसर होने की बात कही गई है। शहरों में रहने वाले लोगों की लाइफस्टाइल पूरी तरह से बदल गई है। सुबह उठने से लेकर खाना खाने तक का समय बदल गया है। लोग डॉक्टर के पास अक्सर शिकायत लेकर जाते हैं कि उनकी नींद पूरी नहीं हो पाती, जिससे उनका स्ट्रेस लेवल भी बढ़ता जाता है। लेकिन क्या पर्याप्त नींद न लेना बड़े खतरे को दावत देना होता है? क्या पूरी नींद नहीं लेने से कैंसर जैसा भयानक रोग भी चपेट में ले सकता है? एक स्टडी के मुताबिक नींद और कैंसर का आपस में सीधा कनेक्शन है।
ऐसा स्टडीज में बताया गया है कि कैंसर और नींद का आपस में लिंक है, यानी जो हमारी बॉडी में मेलाटोनिन होता है वो दिन के वक्त तो नॉर्मल होता है, लेकिन रात में ट्रिगर होना शुरू हो जाता है। मेलाटोनिन एक ब्रेन हार्मोन है और जब ठीक से नींद पूरी नहीं होती है तो इससे कई प्रकार के कैंसर हो सकते हैं, oral cancer, breast cancer, lung cancers. और
हेल्थ एक्सपर्ट्स भी हमें बार बार यही याद दिलाते हैं कि नींद हमारे शरीर के लिए कितना जरूरी है। अगर भरपूर नींद नहीं ली गई तो आगे चलकर दिक्कत हो सकती है।
नींद के कारण शरीर में बहुत सारे बदलाव आते हैं, खास करके ब्रेन में एक हार्मोन पैदा होता है जिसका नाम मेलाटोनिन है। वो शरीर के कई अंगों को कंट्रोल करता है, वो शरीर के एक एक सेल को कर, कंट्रोल करता है। सेल कैसे बढ़ेगी, कैसे कंट्रोल में आएगी, सेल की सूजन कैसे कम होगी, इसका कंट्रोल भी मेलाटोनिन के पास है। कैंसर होने की संभावना और ठीक होने की संभावना भी मेलाटोनिन पर निर्भर है और मेलाटोनिन नींद पर निर्भर है। नींद अति आवश्यक है। नींद से हम मेलाटोनिन को कवर कर कंट्रोल कर सकते हैं और मेलाटोनिन हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल करता है, इसलिए नींद हमारे लिए आवश्यक।
एक स्वस्थ शरीर के लिए डॉक्टर भी आठ घंटे सोना जरूरी मानते हैं। मेलाटोनिन हार्मोन कैंसर सेल्स को नष्ट करता है। नाइट शिफ्ट करने वालों को भी बेहद सावधानी बरतनी चाहिए।
और ये देखा गया है कि जिस तरीके से अगर नींद पूरी ना हो या जो लोग नाइट शिफ्ट करते हैं उनमें ये जो खतरा है वो ज़्यादा से ज़्यादा रहता है। ऐसे में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार क्या होता है, देखा जाता है कि दो तीन दिन तक अगर आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है तो आप आलस भरे रहते हैं, आपको कुछ करने का मन नहीं रहता है। लेकिन धीरे धीरे ऐसी बीमारियां होने लगती हैं, इंसोमेनिया जैसी बीमारी होने लगती है, नींद ना आना, और आठ दस घंटे आपकी नींद पूरी ना होना, ये आपकी बॉडी में मेलाटोनिन लेवल को जो है वो इंक्रीज करता है, जिसके चलते जो है वो कैंसर्स के जो सेल्स हैं वो ठीक से एफिशिएंट तरीके से वर्क नहीं कर पाते और ये बहुत बड़ा कारण बन जाते हैं।
कई लोग रात में फोन का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। हेल्थ एक्सपर्ट्स रात में जल्दी सोने की सलाह देते हैं। अच्छे खान पान के साथ नींद हमारे शरीर की ऊर्जा के लिए बेहद जरूरी है, इसलिए भरपूर नींद लें और बीमारियां दूर रहें।
बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आठ दस घंटे की नींद लें और अपने आप को फ़ोन से दूर रखें, क्योंकि रात के वक्त जब हम रील्स देखते हैं या फ़ोन चलाते हैं तो उससे हमारी जो नींद है वो प्रभावित हो जाती है। दिल्ली से न्यूज़ एटीन के लिए फराह खान।
यकीन मानिए, बदले की ऐसी कहानी अब से पहले शायद ही आपने देखी हो। एक घर से साइकिल चोरी होती है और उसके बाद यह पता चल जाता है कि साइकिल किसने चोरी की, लेकिन इसके बाद जो हुआ वो हैरान कर देने वाला था।
चोरी और सीनाजोरी की ये तस्वीर आपको भी हैरान कर देगी। बैतूल में एक ही परिवार के नौ लोग बुरी तरह जख्मी हो गए। बैतूल के शाहपुर थाना इलाके का ये मामला है। किसी पुरानी रंजिश की कहानी नहीं थी, बल्कि साइकिल चोरी का बदलापुर था। सुनिए हुआ क्या था।
जितेंद्र चौरे, सिलपट्टी में रहता हूँ। आज से बीस दिन पहले मेरे यहाँ से एक साइकिल चोरी गई थी, जिसकी मैंने थाने में कंप्लेंट नहीं लिखाई। वैसे ही अपने ढूंढते रहे इधर उधर कि किसने ले गई होगी तो मिल जाएगी, कोई रिश्तेदार ने ले गई होगी। तो आज वो साइकिल बसंत के यहाँ मिली, तो मेरी पत्नी उसके यहाँ बोलने के लिए गई कि भाई तेरे तुमने जैसे साइकिल जहाँ से उठा के लाई वहाँ पहुँचा दो, हम लड़ाई झगड़ा नहीं चाहते ना, हमको रिपोर्ट भी नहीं करना। तो वो गाली गलौज करने लगी, गाली गलौज करने लगी और रास्ते में साइकिल फेंक दी और इनको उल्टी सीधी धमकी देने लगी।
दरअसल फरियादी के यहाँ बीस दिन पहले साइकिल चोरी हुई। चोर का पता चल गया। बस आरोपी जो साइकिल चुरा कर ले गया था उसे समझाना इस परिवार के लिए महंगा पड़ गया। मामला थाने पहुंचा। साइकिल तालाब किनारे मिली।
तो इनने आके मेरे को बताया, मैंने सौ नंबर डायल किया, पुलिस गई, पुलिस ने साइकिल की भी फोटो ली जहाँ साइकिल फेंका था तालाब के पास इनने, और उनको भी समझा के आ गया, हमको भी समझा के आ गई थी पुलिस।
अब इस कहानी में उस वक्त ट्विस्ट आ गया जब आरोपी ने फरियादी जितेंद्र को धमकाया कि ये पंगा महंगा पड़ेगा। आरोपी ने फरियादी के घर विस्फोटक फेंक दिया।
उसके बाद में इनने साइकिल लेके मेरे घर आए शाम को करीब साढ़े सात आठ बजे, और साइकिल मेरे घर में रखने के बाद बोले तुमने गलत आदमी से पंगा ले लिया, एक घंटे में तुमको सबको बताता हूँ, और इनने मेरे घर को बम फेंक दिया।
किसने?
बसंत कहार
कितने गोले फेंके?
जी।
कितने गोले फेंके घर के ऊपर?
एक बम फेंका,
कितने लोग घायल हुए आप लोग?
पांच लोग घायल हुए।
ये इंतकाम और वारदात हैरान करने वाली थी। बैतूल में रीशु नायडू के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ अठारह, Madhya Pradesh, Chhattisgarh.